हेलो दोस्तों तो क्या हाल है आज हम फिर से एक क्यूबस पे बीट बनाएंगे लेकिन सौंग को पूरा नहीं बनाएंगे क्योंकि देखिए यार सौंग पूरा बनाने में टाइम लगता है और आपको क्योवर एक जड्रीक तरीके कज्रूवर के पास होगा तो आप मतलब कहीं भी और किसी वीडियो में या मतलब कोई भी सेंपल अपके पास तो बना सकते हैं कोई कोई सिंपल हो गरा लिया तो नहीं था क्योंकि सब कुछ लाइव करना है तो चलिए कुछ बनाना सुरू करते हैं और आज हम क्यों दो चीज पर ज्यादा फोकस रखेंगे एक यहां पर होता है टांफोर्ज को अप्शन और दूसरा हमारा बाउंस जो मतलब कि इसको सिलेट कर लगातर करते हैं तो आपका इसकेल या थोड़ा सा मतलब काम करने का तरीका यूनिक हो जाएगा और अच्छा हो जाएगा तो मेरा मेन फोकस है कि आज इसी पर ज्यादा मतलब वार्क हो क्योंकि देखिए यार वीडियो तो आपको बहुत सारे मिल जाते हैं कि ऐसे करो ऐसे इसको मैंने की फ्रेमिंग से सेट करके रखा है लेकिन फिर भी मैं आपको बताने के लिए इसको बार-बार यूज करें आडियो फाइल में जाके और की फ्रेमिंग का वीडियो अगर आपने नहीं दिया तो इसको काट में लिक दे दूँगा आप उसको देख सकते हैं कोई और यूज कि पहले अगर आप पाइटन बना लेते हैं क्योंकि वही पाइटन भार-बार क्योंपी पेस्ट होता रहता है तो पहले कॉफ कर लेते हैं तो हमारा कुछ इसा है बप हमने सेट नहीं किख OUT दिफाल वही 120 ही है तो उसे में कोई मतलब न ही क्योंकि हमारा तो मैन शाय से ना की मतलब डिजाइनिंग पर तो तो इसको यहाँ पर रखते हैं जैसा कि आप जानते ही है कि होड़क कोई बंता है तो इसे में बनता है और इसका जो टांस्पोज ले वाले उसको हम 3 कर देंगे ठीक है ना 3 कर सकते हैं 2 कर सकते हैं 6 कर सकते हैं वो आपने हिसाब से तक सकते हैं कोई जरूरी नहीं है कि उसमें कितना रखने है तो मैं इसको एक ओक्टेव उपर कर देता हूं तो देखते हैं कैसा लगता है लेकिन बहुत जादा हो जाएगा तो इसको लगभग 6 रखिए या सॉरी मैं दूसरे को छेड़ने लगा था तो इसको 3 रखिए या 6 रखिए क्योंकि इतना रहेगा तो आपका मतलब जो भी modification होगा वो सामने से दिखाएगा front पे नहीं तो समझ में नहीं हैगा कि क्या आपने changes क्या किया है अब जैसे कि यह वाला हो गया ठीक ना तो दूसरे वाले को normal रखिएगा क्योंकि देखिए दूसरा वाला ने जब normal रखेंगे तो इसका जो नौर्मल होता है मतलब 0 पर क्योंकि जो आपका सेंपल होता है जीरो पर ही होता है तो अब इन दोनों को सुनते हैं देखते हैं अभी यह कैसा लगेगा तो दिखे यह designing मतलब आपको अच्छा लगा होगा ऐसा नहीं कि अच्छा नहीं लगा तो क्या करेंगा है या लाइक मार दीज़ेगा क्योंकि लाइक बहुत कम आते हैं इतना मेनाथ करते हैं है ठीक है तो लाइक करेंगे तो थोड़ा था हमारा भी मतलब वह बढ़ेगा क्य यह भी मतलब हुड़के का ही साउंड है तो इसको पहले थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं क्योंकि यह थोड़ा सा इसका सेप आगे से बढ़ा हुआ है तो इसको अगर हम कम कर देते हैं तो हमारे बार पे आ जाएगा तो सिंप्ली अपने कीबोड से जे फ्रेस करिएगा तो यह कर सकते हैं अगर जे नहीं दबाएंगे तो यहां से इसको क्लिक कर सकते हैं यह स्नैप होता है अन आफ तो जब आन रहेगा तो आप इसको बार टू मतलब अपनी साफ से कोडिंग नहीं मतलब कर सकते हैं ठीक है तो इसको हम आफ कर देते हैं और अपनी साफ से को कर देते है और इसको जब अपने साफ से अर्जस कर लिजिएगा तो यह मतलब जे दबाके यहां पर जाके स्नैप को अन कर दीजिएगा क्योंकि देखिए ने तो आपका बीट इधर दर पड़ेगा तो सही नहीं होगा आपके लिए अब इसको सुनते हैं देखते हैं कैसा यह लगता अच्छा है तुसको भी चेंज कर सकते हैं यहां इसको रुर कर सकते हैं और नहीं कि अजलेगा साफ सत्रें। कि अपध recommendation हो हाई तक हम इसको काप पेसा लंगा कि कैसा है कि अघुकि अगर यह भार तू बार अगर नहीं सेट होगा तो जार सी बात है कि आगे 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 आपको क। अचिक कर देंगे और कर देंगे और कीबोर्ट से इंटर दबाने के बाद आपका एक लूप यह भी बन जाएगा अब ऐसा करने से आपको बार-बार यह रहेगा कि आपको इसका मतलब आदत हो जाएगा और की फ्रेमिंग का वीडियो जरूर दिखिएगा क्योंकि यार क्यूबिस को अपने हिसाब से जब अपने जिसे की होता है आप मालीज मैंने को सिफ्ट बी से बना के रखाया ठीक है ना कि सिफ्ट बी करूंगा तो बाउंस काम करेगा तो इसको अपने कॉर्डिंग ऐसे बना लीजेगा तो ज्यादा बढ़ी है आपके लिए और उसके बाद एक इसने अगर इसमें ही बेस रहेगा तो हमारा बेस क्या काम करेगा तो यह दबाईएगा और इसको थोड़ा से छोटा कर लीजेगा क्योंकि देखिए हो सकता है कि आप वाले स्नेयर में मतलब बेस या मतलब इतना ज्यादा भारी नहों तो अपने कॉर्डिंग करिएगा तो मेरे क आपका काम हो जाए तो इसको जे दबा दीजेगा ताकि मतलब यह आपका स्नेयर ओन हो जाए ताकि आपको बार टू बार सेट करने के लिए दिक्कत नहों और मैंने सिर्ट बी से सेट करके रखा है और आप भी सेट कर लिजेगा पहले की फ्रेमिंग का वीडियो जबर तो सिंपली हमने जब इतना कर लिया तो उसके बाद फिर इसको लेवल कर लेंगे क्योंकि देखिए लेवल बहुत जरूरी है अगर लेवल नहीं रहेगा तो जाची बात है कि मतलब वह सटीक बैठेगा नहीं तो किक को थोड़ा सा लेवल कर लेते हैं हलका सा डाउन कर लेते हैं क्योंकि देखिए इन दोनों को बैलेंस बनाना जरूरी है क्योंकि होड़के और किक के उसमें मतलब डिफरेंस रहता है वाल्यूम का डिफरेंस रहता है ज्यादा कुछ रहता नहीं है और मैं चाहता तो तो इसको मतलब थोड़ा सा अलग तरीके से पूरा कोई ट्रैक ले लेता ऐसे बना देता तो इसे में फाइदा नहीं होता आपका क्योंकि देखिए में अगर आप डिजाइन कर लेंगे तो देखिए कॉपी ट्रैक तो उठा के किसे भी गाने पर बना सकते हैं लेकिन में होता आपको बनाना चाहिए और इसका स्नेयर के थोड़ा सा loudness लग दो रिए तो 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 सम्क्राइब जादा नहीं करेंगे और यह थोड़ा सा अलकल हाई तो नर्मल हमारा यह हो गया ठीक है ना क्योंकि आज हम क्यों सोच लिए थे कि क्यों सेंपल पर ही काम करेंगे मतलब कोई लूप वगरा नहीं यूज करेंगे क्योंकि यार लूप यूज करने से यह होता है ना कि हर किसी के पास लूप नहीं होता है जायर सी बात है क्योंकि हो बहुत ज़्यादा मतलब वो लग रहा था मतलब इसका जो फीडवाक है वो कम हो जाएगा और इसको चाहे तो जे दबा के करिये तो ज़्यादा बढ़िया है और इन चीजों को बताने से आपको मतलब बार-बार इसका नौलेज हो जाएगा और आपके माइन में फिक्स हो जाएगा कि हम अगर पैटन पहले बना लेते हैं तो लगबग एक से दो घंटे में रिदम बना लेगी नहीं तो जानते हैं कि बहुत टाइम लगता है मैं पहले इस पर डियाइन करता था थोड़ा बहुत क्योंकि अब तो जादा तर में अफल पर काम करता हूं तो मेरे को बहुत टाइम लगता था तो तो मैंने इसका मतलब काम आपको जल्दी करने का एक है रास्ता निकाला है कि सिंपली आप इसको पहले बाउंस करके एक लूप में बना लीजिए ठीक है ना और उसके बाद फिर सुचते रहे कि कौन सा मतलब लूप कहां पर लगाना है तो इससे आपका टाइम भी बचेगा और इसके बाद फिर एक और ही टाइट ले लेंगे साइड इसमें होगा कोई क्योंकि पता है ना कि आपको हीट है जो है लेयर करके लगाएंगे तो एक अच्छा सा मतलब बाईब आता है और लगता है कि हाँ कुछ प्रोफेस्टनल बनाया गया है क्योंकि अगर जायता बात सब बहुलेंगे कि यार वही यूज़करते हो है नो और जो सेकेंड वाल है आप चाहें तो इसके साथ में इसी के बराबर ही उज़ कर सकते हैं कोई वह नहीं है लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि थोड़ा बहुत बेरियेशन के लिए जैसे कि माली जे फ़स्ट पार्ट आप बजा लेते हैं फोर इन फोर वार में तो आगे चें स्लिप करके सुरी स्प्लेट करके इतना सही पार्ट मतलब हमें चाहिए क्योंकि इतना पार्ट मेरे पास रहेगा तो मैं इसको कॉपी पेस्ट कर सकता हूं और इधर उदर यूज़ कर सकता हूं और जब पैटन वाइज रहेगा तो आपको भी पता है कि यूज़ करने में दिकेप कि एसमार बार बार बोल रहा हूं कि पैटर्ण मेरा फोकस है को अधार हम पैटर्ण ही बनाएं इस टाइप में क्यूकि पैटर्ण of fasten में असान ही रहता बार बार वही ही ठीट कर रहा हूं मैं भी क्या कर रहा है तो इसके बाद जब इतना कुछ हो गया क्योंकि फुरका बना ली हमने ठीक है तो और एक यह ले लेते हैं मतलब यह साउंड है क्या नाम है मतलब इभी हुड़के का ही साउंड है तो नियू कर देते हैं और यह वाला जो सेकंड वाला बनाएंगे आप चाहिए तो नॉर्मल नहीं होगा और यह सेंपल रेंडर करके भी रह सकते हैं लेकिन जब इसको ऐसे माली जे लूप बना करके रहेंगे तो आप में जो अडिवाइल होता है उसमें तपड़ा ही होता है जाहिर सी बात है तो आप उसको आगे भी उज़ कर सकते हैं जरूर नहीं कि एक बार ही कि देखिए भई बीट हो सकता है कि थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाए तो क्योंकि हर बीपिम अलग-अलग होता है आपको भी पता है अब ऐसे में होगा कि जब माली जे कि आपने इतना बना लिया ठीक है यह सोरी कंट्रोल डी करना है मुझे कंट्रोल भी का आदत पड होता है तो हमने इतना बना लिया ठीक है तो हम इसको डॉब्लिकेट जब बनाएंगे तो माली जे हमारा चार बार का हो गया ठीक हमारा चार बार यहां से यहां तक आता है ठीक है तो हम इतना इसको चेंजस के लिए इतना इसको हटा देंगे और सिंपली यह और आगे वाले में इस नीचे वाले कोटा देंगे तो इसा होगा नखी जब आप दोनों को लेयर करके चलाओ गए तो थोड़ा सा अलग बनेगा और अलग तरीक इस लगेगा जैसे कि यह नॉर्मली सब बनाते हैं अब सुनके देखते हैं इसको फाइरली में और यह में इसको ध्यान ने दिया फिर से सुन लेते हैं इसको जब इस पर अगर बेस होगा रहा लेयर करते हैं तो मतलब यह अच्छा सा साउंड करेगा यह और देखते हैं इसमें और क्या लगा सकते हैं तो टॉम होगरा यह यूज कर सकते हैं क्योंकि देखिए साउंड करता है। कि मेरा इस वीडियो को बनाने का मतलब यह था ना कि मतलब आपको इस प्लिट और यह आपका जो ट्रांफोजिंग होता है और यह मतलब कि इसको पाइटन वाइज बनाना ठीक है ना क्योंकि अगर जब ऐसा बना लेंगे तो आपको थोड़ा सा मतलब इसको यूज करने में औ और आप चाहें तो यहां भी लगा सकते हैं लेकिन मैं रिकमेंट करूंगा कि स्टार्टिक जब इंट्रो होता है तो हाँ पर कुछ ऐसा ही यूनिक मनाईए तो थोड़ा अच्छा भी लगेगा और आपको भी मजायेगा और आगे वाले को भी मजायेगा और आइसे में नहीं अच्छा लग रहा है तो थोड़ा सा इसको क्या करिएगा मतलब इसको डबल बना लीजेगा और इसको मैं यहां सोरे इसको यहां पे कर लेता हूँ तो ऐसे में यह रहेगा कि एक थोड़ा सा मतलब एक अच्छा फील देगा आपको अब सुनके देखने इसको और वैसे ही रखिए तो ज्यादा बढ़िया है क्योंकि दिखिए मैं मतलब जो सिंगल लूप होता है वो ज्यादा मतलब स्ट्रॉंग और अच्छे से काम करता है और जब उसमें मतलब द दो तीन लेल लगाया जाता है तो थोड़ा सा अजीव टैप हो जाता है और इस कंडिशन से इस कंडिशन का कोई नहीं है यह आपका जो है ना लूप यह फोर बार में एक बार आयेगा या तो आपकी अच्छा तो दो बार लगा से कोई दिकत नहीं तो मुझे तो यूज कर आपको यूज करने में थोड़ा सा असानी हो जाएगा और ऐसा भी यूज कर सकते हैं जैसे कि यहां पर हो गया वह आपके ऊपर है कि मतलब किस तरीके से यूज करना चाहते हैं और पिछ आपको ऊपर निचे करना है तो थोड़ा बहुत टांस्पोर्जिंग बढ़ा देख लेजिए कि कौन सा सही लग रहा है क्योंकि देखिए हो सकता है कि मेरे जो मैं कंडिशन में बना रहा हूं इसमें मेरे लिए सही हो हो सकता है आपकी कंडिशन में यह अलब हो ठीक है तो सिंपल यह मतलब एक अच्छा सावंड बनाने के लिए इतना मतलब आपको प्र दोनों को सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई दिख़त नहीं है और फिर एक बेस्ट भी बना लेते हैं इन दोनों को सप्रेज को जो ग्लर में डोल क्या बलते आपस में कॉमिनिश्न मिना आ जाता है इन दोनों को मरस्द किया जाता है और मतलब अच्छा वाइब देने के लिए तो उसके लिए लेयर और कितना क्या रखना यह भी जरूरी है ठीक ना क्योंकि अगर इतना नहीं पता रहेगा तो जाड़ती बात है आगे फंस सकते हैं तो यहां पर ले लेंगे UK प्लक 5-2 और चाहे तो आप म्यूट गिटार भी यूज कर सकते हैं क्योंकि यह भी बहुत अच्छा काम करता है फिलाल मैंने यूज किया है काफी टाइम अब काफी सारे गानों में सुने होंगे सुरी सुने होंगे तो वहां पर देखा हुआ कि मतलब इस मतलब गिटार का म्यूट गिटार का का काफी जादा यूज हुआ है तो एक बेस बना लेते हैं कहले है तो प्लक का साउंड लेकिन बेस बना लेते हैं इसी से और इसको पाल सिलेट करिएगा और सिफ्ट दबाके यह जो आपका एरो वाला की है आप आप हैंड डाउन वाला इसको उपर कर लिएगा क्योंकि देखिए हो सकता है कि मतलब जब बहुत जब जब नीचे होता है ना तो मतलब अच्छा नहीं लगता है क्योंकि प्लक साउंड आपको भी पता है कि पतले में अच्छे लगते हैं और इसका डिले और रिबर्ब जरूर बंद कर दिएगा जब भी यूच करेगा क्योंकि दिखिए डिले रिबर्ब अपने हिसाब से एड़ कर सकते हैं लेकिन प्लक और बेस में यार डिले का सा जरूरत नहीं होता है अब इसको अल्टर दबाएगा आगे पीछे कॉपी कर सकते हैं को इसमें वह नहीं है अगर यह वाला बेस नहीं अच्छा लग रहा है तो दूसरा वाला यूच कर दिजिए और यह भी नहीं अच्छा लगता तो आप यूच कर सकते हैं क्योंकि देखिए साउन दोनों का कि मतलब किसी को दूसरा पसंद आता है किसी को दूसरा पसंद आता है और इसको लेयर करने के लिए आप साइलेंट वन का जो बेस होता है बिग बेस उसको भी यूच कर सकते हैं अच्छा साउंड करता होगी क्योंकि देखिए बहुत सारे भाई बोलते हैं कि प्रिसेट सर प्रिशेट के लिए कोई मतलब उस टाइब का वीडियो बनाया नहीं जा सकता है और क्योंकि आर जानते हैं न वीडियो मतलब बना वह कोई थोड़ा सा इस्टरकल यह मिनात करके बनाता है और अगर उसको कोई पांच मिट भी नहीं देखता है मैं देख रहा था रिटेंसन कल तो वो करीब तीन मेंट चार मेंट का एवरेज आ रहा था तो बताओ ना यार मैं करीब यार एक गंटे देख गंटे परिसान होता हूं रिस्पॉंस यार इतना जादा अगर इतना ही कम मदलब वाच करेंगे तो यार कैसे चलेगा तो सिंपली इसमें अरपी लगा हुए त इसको हम अटा देंगे और निची वाल क्यूंकि हमें बस का ही कार में ऑल तो हमको जायेंगे और यहां पर जायांगे और इसको क्या प्ह expect हमें चाहिए और और पर यह ब्लाना इसको कभी भी आपको सबच बनाना है मतलब कोई बिम लिजब किसी भी बैस भाऊ तो उसके लि तो यहां पर देखते हैं low cut high cut कुछ है कि नहीं है तो माली जी हाइस cut है ठीक है नो इधर हम एक low cut ले लेते हैं और इन दोनों को कि उसी according और जिस्ट करेंगे जितना कि हमको बेस मिल जाए बस अच्छे से बेस और कुछ कि यार ज्यादा मतलब वह ऐसा रखेंगे तो थोड़ा अच्छा नहीं लगए अब आप देखें ना कि बेस मतलब कि एक सटल तरीके से काम कर रहा है मतलब यह फिल्टर से भी कर सकते ह जो मतलब क्यूब इस का एक्यू है उसमें मतलब है वह सब फंक्शन है लेकिन आसानी से नहीं जोज किया जा सकता और फैक फिल्टर में मतलब कुछ चीज़े हैं जो आसान है já सिंप्ली आपको कोई मालिजय कै कोई बुरव क्या बjust? क कर अकरणा है ना कुछ भी करना तो डिससे की आप मैं इस पर डॉबल कलिक करता तो यहां पर एक पॉइंट दे दिया और यहां पर सेप में जाके इसको हाई-Cut or low-cut बना सकते हैं ठीक है ना sorry इसको हटाते हैं पहले यार हाई-Cut करते हैं तो माली जी हाई-Cut मारह हो गया ठीक है ना जब आगे double click मारेंगे तो low-cut अपनी ही साफ़ी बना देगा फर high इस पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा और जब मालीजे ऐसे case में आपका ये हो जाएं तो simply आप यहाँ पर आएगा और ऐसे कर दीजेगा mouse की scrolling से करिएगा तो आपको दिक्कत नहीं करेगा तो अराम से वो बना देगा वो चीज ठीक है और यूज करने भी आपको दिक्कत नहीं होगा तो मैं एक चीज बोलूँगा कि आप अगर बेस के लिए फैर फिल्टर यूज करें ऐसा बनाने के लिए तो ज्यादा बढ़े हैं और इसको हटा देते हैं उपर वाला यार और बेस थोड़ा सा थम लग रहा है तो इसको थोड़ा सा नीशे कर लेंगे कि देखिए बेस में जितना भी लोर अक्टे से करेंगे उतना ही मतलब अच्छा सा बेस मिलेगा आपको अब देखिए मैंने क्यों ज्यादा कुछ किया नहीं है क्यों दो लेयर पर ही बनाया है मतलब एक सुपर वेस्ट बन रहा है ठीक है इसको चाहें तो और भी बढ़िया बना सकते हैं ऐसा नहीं है तो मतलब जो मैंने आज बताया की मतलब लूप आई और पैटन इसको पहले बना लेंगे तो आपको कॉंपी पेश्ट करने में दिक्कत नहीं होगा और आपको भी पता है कि मतलब गाने में ज्यादातर कॉंपी पेस्ट ही ही होता है होड़के अगर अगर हो गया थोड़ा बहुत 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 बैरी से नागे पिछे होता है तो मैं मतलब फोकुस रखिये कि पहले पाइटन वाई जिसको बनाना सीखिए कि यार जब वही है ना बार बार वही यह की चीज़ बलता है कि मतलब पैटन बना लेंगे तो कॉंपी पेस्ट करने में दिक्कत नहीं होगा और कंट्रोल डी से डुब्लीकेट या पेस्ट हो सकता कॉंपी पेस्ट और चाहें तो आप इसका वाल्यूम लेवल होगा बैलेंस कर सकते हैं फिलाल मैं नहीं बोलूगा क्योंकि दिखिए लगबख नॉर्मल यह आपका बहुत अच्छा काम करता है अब उस जब आपको मिक्स होगारा करना होता है तो उसी समय मतलब यह थोड़ा सा इसको ध्यां क्योंकि मेरा फोकस दाकियोल आपको आज पैटन और जो मतलब इसका ट्रांसपोज वाल आफसन है इन सब को छेड़ाना और आपको डिजाइन करवाना बाकि अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें और ऐसे ही वीडियो के ठीक है कोई दिकत नहीं है तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते और हां सब्सक्राइब करके जाना